नमस्कार विद्यार्थियों, हमारे YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। विद्यार्थियों, आज हम चर्चा करेंगे हिंदी व्याकरण का एक नया टॉपिक लेके आए हैं और उस टॉपिक का नाम सर्वनाम है। सर्वनाम के बारे में विद्यार्थियों जीरो से लेकर अनंत तक जितनी ज़्यादा जानकारी हो सकती है उतनी कोशिश करेंगे आपको देने की। इससे भी पहले आपने सर्वनाम पढ़ा होगा, लेकिन अब की बार आप एक बार सर्वनाम जो क्लास हमारी वाली है उसको लेके देखिएगा, आपको खुद को पता लग जाएगा कि सर्वनाम टॉपिक कितना सरल है, जो इतने दिनों से हमें कठिन लगता था, अब आपको बिल्कुल भी कठिन नहीं लगेगा विद्यार्थियों। तो देखिए, जो पहला टॉपिक है, इस टॉपिक का नाम तो मैंने आपको सामान्य जानकारी की दृष्टि से पढ़ा दिया था, फिर उसके बाद में हमने वर्ण विचार के बारे में चर्चा कर ली थी, फिर उसके बाद में संज्ञा टॉपिक के बारे में चर्चा कर ली थी। अब संज्ञा के बाद में अगर क्रमबद्ध तरीके से हम देखें तो जो टॉपिक आता है उसका नाम है सर्वनाम। कौन सा है? सर्वनाम। हालांकि हम बचपन से जानते हैं कि सर्वनाम किसे कहते हैं, जो संज्ञा के स्थान पर शब्द प्रयुक्त होते हैं उसको सर्वनाम कहते हैं। विद्यार्थियों, इस कक्षा में देखना आपको बहुत कुछ ऐसे फैक्ट देखने को मिलेंगे जो जीवन में आपने कभी नहीं सुना होगा। देखिए, टॉपिक का नाम क्या है? सर्वनाम है विद्यार्थियों। इसको अगर इंग्लिश में बात करें तो इसको इंग्लिश में प्रोनाउन बोलते हैं। जो इंग्लिश ग्रामर पढ़ते हैं उनको ये टॉपिक जो पढ़ना होता है वो किस नाम से पढ़ना होता है? प्रोनाउन से पढ़ना होता है। लेकिन हिंदी में हम इसको सर्वनाम कहते हैं। क्या कहते हैं? सर्वनाम कहते हैं विद्यार्थियों। देखिए, सर्वनाम किसे कहते हैं, सर्वनाम की क्या परिभाषा होती है, और साथ ही में हम ये जानेंगे कि सर्वनाम शब्द का अर्थ क्या होता है, इसके भेद कितने होते हैं, मूल रूप से सर्वनामों की संख्या कितनी है वो जानेंगे, और उसके अलावा सर्वनामों का जो कारक के अनुसार कैसे प्रयोग किया जाता है इसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। तो देखिए, सर्वनाम अभी बताया था, प्रोनाउन इंग्लिश में बोलते हैं। सर्वनाम शब्द का सबसे पहले टुकड़ा करते हैं, इसका खंड होता है विद्यार्थियों सर्व प्लस नाम। क्या होता है? सर्व। सर्व मतलब होता है सभी। क्या होता है? सभी। और नाम का मतलब होता है संज्ञा। क्या होता है? संज्ञा। और संज्ञा को हम कहते हैं नाम। क्या बोलते हैं? नाम। और नाम को हम कहते हैं पहचान। क्या कहते हैं? पहचान। यानी कि एक शब्द में अगर आप सीखना चाहो तो ऐसे भी कह सकते हो, जो संज्ञाओं के स्थान पर प्रयुक्त होते हैं उसको क्या बोलते हैं? सर्वनाम। देखो यहाँ क्या लिखा हुआ है, सबसे पहले इसकी परिभाषा देखते हैं। वे शब्द जो संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त किए जाते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं। और सर्वनाम शब्द का टुकड़ा क्या किया हुआ है यहाँ पर? सर्व प्लस नाम किया हुआ है। और सर्वनाम शब्द का अर्थ पूछा जाए तो क्या होता है? सभी का नाम। देखिए, सर्वनाम का प्रयोग वाक्यों में संज्ञा के दोहराव यानी कि पुनरावृत्ति को रोकने, बचने के लिए किया जाता है तथा वाक्यों को सुंदर बनाने के लिए किया जाता है। सर्वनाम का प्रयोग क्यों किया जाता है व्याकरण में? तो सर्वनाम का प्रयोग इसलिए किया जाता है क्योंकि संज्ञा की पुनरावृत्ति को रोका जा सके। संज्ञा की पुनरावृत्ति को अगर रोकेंगे तो वो वाक्य कैसा दिखेगा? बहुत सुंदर दिखेगा, सरल दिखेगा विद्यार्थियों। तो जब किसी भाषा को सरल बनाने की आवश्यकता है तो संज्ञा का प्रयोग बार बार करने से वो वाक्य बहुत बोझिल लगने लग जाता है, ऐसे क्लिष्ट लैंग्वेज लगने लग जाती है विद्यार्थियों। तो इस भाषा को सरल सुबोध तरीके से बनाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? सर्वनाम का प्रयोग किया जाता है। और इसलिए आपको सर्वनाम सीखना सीखने की जरूरत पड़ रही है विद्यार्थियों। हमारा मेन उद्देश्य यह है कि एग्जाम में कैसे प्रश्न बनते हैं उसके ऊपर तो हम प्रत्यक्ष से चर्चा करेंगे, लेकिन सर्वनाम के बारे में संपूर्ण जानकारी एक बार आप इस लेक्चर को सुने, अच्छी तरह पढ़ें, नोट्स बनाएं, आपको संपूर्ण जानकारी हो जाएगी। और उसके बाद में जैसे ही इसकी टेस्ट सीरीज आएगी हिंदी की, तो उसमें टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज होगी, तो आप उनको करके देखना, आपको खुद को पता लग जाएगा आप में कितनी कमी है कितनी नहीं है। आगे देखिए विद्यार्थियों, इसके कुछ उदाहरण दे रखे हैं। जैसे एक शब्द, एक वाक्य दिया हुआ है, राम होशियार है लेकिन अभी तक उसे नौकरी नहीं मिली। तो यहाँ राम जो शब्द है ना, ये एक संज्ञा शब्द है, और राम के स्थान पे जो शब्द प्रयुक्त हुआ है वो उसे शब्द प्रयुक्त हुआ है, तो उसे यहाँ पर क्या है? सर्वनाम है। दूसरा वाक्य क्या दिया हुआ है कि राम ने कहा कि वह विद्यालय जा रहा है, तो यहाँ पर वह क्या है? सर्वनाम। अगर राम पूछा जाए तो संज्ञा, तो राम के स्थान पर कौन सा शब्द प्रयुक्त हुआ है? वह, तो वह एक सर्वनाम है। इसी प्रकार देखो, मैंने बताया था अभी आपको कि सर्वनाम का मुख्य रूप से काम क्या है? संज्ञा की पुनरावृत्ति को रोकना। किसकी? संज्ञा की पुनरावृत्ति को रोकने का काम कौन करता है? सर्वनाम करता है। यह बचपन से जो परिभाषा हम सीखते आए हैं उस परिभाषा का नाम है कि ऐसे शब्द जो संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होते हैं उसको क्या बोलते हैं? सर्वनाम कहते हैं। देखिए, जैसे एक वाक्य दिया हुआ है, राम स्कूल जाता है, राम स्कूल में खेलता है, राम शिक्षक की बातों को मानता है। तो यहाँ राम शब्द बार बार आ रहा है, तो इससे इस वाक्य में मजा नहीं आ रहा विद्यार्थियों, ऐसा लग रहा नहीं वाक्य बोझिल हो रहा है। बल्कि इसके स्थान पे अगर हम ऐसा लिखते कि राम स्कूल जाता है, वह स्कूल में खेलता है, वह शिक्षक की बातों को मानता है, तो राम की जगह पर देखो हमने दो बार क्या यूज लिया है, वह वह यूज लिया है, तो वह सर्वनाम है। तो अगर हम इन दोनों वाक्यों में देखें, इस वाक्य में इस वाक्य में, तो दोनों में से सरल, सुबोध और सुंदर कौन सा दिखाई दे रहा है विद्यार्थियों? तो ये दिखाई दे रहा। आप ये मत सोचना इसके पीछे बैकग्राउंड वगैरह दे दिया, अलग कलर में दे दिया इसलिए सुंदर नहीं, ऐसा नहीं है विद्यार्थियों। भाषा की दृष्टि से, आपको समझने की दृष्टि से अगर देखें तो ये वाक्य अच्छा लग रहा है। कौन सा वाला अच्छा लग रहा है? नीचे वाला अच्छा लग रहा है ऊपर वाले के बजाय, क्योंकि इसमें संज्ञा शब्द बार बार आ रहा है और सेकंड वाला वाक्य में जो संज्ञा की पुनरावृत्ति है उसको रोक दिया, संज्ञा के स्थान पर हमने सर्वनाम शब्द यूज ले लिया विद्यार्थियों। आगे देखिए।
कुछ नोट दे के लिखा हुआ है, कुछ विद्यार्थी नोट जहां भी लिखा हो इसका मतलब ये समझ ले वो इंपॉर्टेंट है, या टॉपिक से हटके भी अगर कोई बात बताई जाती है कई बार तो वो नोट डाल के आपको लिखा दी जाती है। तो देखो क्या लिखा हुआ है, सर्वनाम का अपना कोई लिंग नहीं होता, सर्वनाम का खुद का कोई लिंग नहीं होता। जैसे आपके सामने लिख दिया मैं, जैसे मैं एक सर्वनाम है, अब इस मैं को देखकर आप ये नहीं बता सकते हो ये पुमलिंग है स्त्रीलिंग है, क्योंकि हिंदी में दो लिंग होते हैं, एक तो पुमलिंग और एक स्त्रीलिंग। अगर संस्कृत में बात करें तो तीन लिंग होते हैं। कितने होते हैं? तीन। कौन कौन से होते हैं विद्यार्थियों कमेंट्स करके बताना, संस्कृत में तीन लिंग कौन कौन से होते हैं। देखिए अब जिस देख क्या लिखा हुआ, सर्वनाम का अपना कोई लिंग नहीं होता, इसके लिंग का निर्धारण क्रियापद से किया जाता है। जैसे मैं विद्यालय जाता हूं तो यहां मैं का जो लिंग है वो क्या है? पुमलिंग। और मैं विद्यालय जाती हूं तो मैं का जो लिंग आएगा यहां पर वो क्या आएगा? स्त्रीलिंग आएगा। लेकिन डायरेक्ट सर्वनाम को देख के आप ये नहीं बता सकते हो कि पुमलिंग में जाएगा या स्त्रीलिंग में जाएगा। विद्यार्थियों देखिए सर्वनाम के जो विकारी शब्द है, सॉरी विकारी नहीं होता, सर्वनाम एक विकारी शब्द है विद्यार्थियों, ये थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है। सर्वनाम खुद एक विकारी शब्द है और सर्वनाम के जो विकारक शब्द है वो कौन कौन से हैं? वचन और कारक, ये इसके विकारक शब्द है। ये क्या है इसके विकारक शब्द, मतलब सर्वनाम में जो चेंज होता है, जो परिवर्तन आता है, जो विकार आता है, वो किस किस की वजह से आता है? एक तो वचन की वजह से आता है और एक कारक की वजह से आता है। आगे हम चर्चा करेंगे। जैसे मैं, मैं एक सर्वनाम है एक वचन में, इसका बहुवचन में क्या बन जाता है? हम, तो वचन के अनुसार चेंज हो गया। या फिर इसके साथ कारक चिन्हों का प्रयोग कर दिया जाए तो मैं का क्या बन जाएगा? जैसे मैंने, तो कर्ता का कारक चिन्ह लगा दिया, जैसे कर्ता ने, तो इसी प्रकार मैंने, हम के साथ लग जाएगा हमने। तो मतलब कारक चिन्हों का प्रयोग करके और वचन का प्रयोग करके इसमें चेंज किया जा सकता है। तो जो चेंज करने का काम करते हैं उनको क्या बोलते हैं? विकारक बोलते हैं। हालांकि इससे पहले का जो लेक्चर हुआ था उसमें भी मैंने आपसे आपके साथ चर्चा की थी कि विकारी शब्द कौन से होते हैं, अविकारी शब्द कौन से होते हैं, विकारक शब्द कौन से होते हैं। विकारी शब्द विद्यार्थियों उनको कहते हैं जिनमें विकारकों के कारण कुछ न कुछ परिवर्तन हो जाता हो या विकार हो जाता हो, उनको विकारी शब्द कहते हैं। और अविकारी शब्दों का ही दूसरा नाम मिलता है अव्यय। अविकारी शब्द उनको कहते हैं जिनमें विकारकों के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता, कोई चेंज नहीं होता, किसी प्रकार का विकार नहीं आता, उसे अविकारी शब्द कहते हैं। और विकारक शब्द किसको कहते हैं? जो विकार उत्पन्न करते हो। विकारक, देखो ये लिखा विकार, विकार का मतलब परिवर्तन, कै का मतलब करने वाले, जो विकार उत्पन्न करने वाले हैं उनको विकारक शब्द कहते हैं। और विकारक शब्द में कौन कौन से आते हैं? जैसे लिंग आ जाता है, वचन, कारक, काल, वाच्य और पुरुष। ये छह टॉपिक का नाम याद रखना, लिंग, वचन, कारक, काल, वाच्य और पुरुष।
ये सभी कारक है। आगे देखते हैं और देखिए सर्वनाम जो हम पढ़ेंगे अभी ग्यारह सर्वनाम हमारे पास मूल रूप से, लेकिन हम और भी सर्वनामों का नाम हमने सुना है तो वो विद्यार्थियों मूल रूप से नहीं है, वो यौगिक सर्वनाम है। तो सर्वनामों को हम दो भाग, दो प्रकार से पढ़ सकते हैं। इनकी दो प्रकार की प्रकृति होती है, एक तो मौलिक सर्वनाम या मूल सर्वनाम और एक होते हैं यौगिक सर्वनाम। मूल सर्वनाम उनको कहते हैं जिनमें किसी प्रकार का कोई वचन का प्रयोग नहीं किया गया है और ना ही किसी प्रकार का कोई कारक चिन्हों का प्रयोग किया गया है, बल्कि यौगिक उनको कहते हैं जिसमें वचन और कारक चिन्हों का प्रयोग करके या इनका कारकीय रूप चलाकर हमने और जो सर्वनाम बना लिए हैं उनको यौगिक सर्वनाम कहते हैं विद्यार्थियों। क्या कहते हैं? यौगिक सर्वनाम कहते हैं। अगर आपसे पूछा जाए मूल सर्वनामों की संख्या कितनी होती है हिंदी में, हिंदी में मूल सर्वनामों की संख्या विद्यार्थियों ग्यारह है। कितनी है? ग्यारह है। ध्यान रखना, नोट करना, मैं भेद नहीं बता रहा हूं, भेद या प्रकार तो आगे हम पढ़ेंगे, छह भी होते हैं सात भी होते हैं, लेकिन आपको छह ही करके आना है। तो सर्वनामों के अगर भेद पूछा जाए, अगर आपसे भेद पूछे विद्यार्थियों, तो आपको क्या बताना है? छह होते हैं। कितने होते हैं? छह होते हैं। लेकिन यहां पूछा जाए हिंदी में मूल सर्वनामों की संख्या कितनी है? ग्यारह है विद्यार्थियों। और कौन कौन से? मैं, तू, आप, यह, वह, जो, सो, कोई, कुछ, कौन, क्या। तो हिंदी में सर्वनामों की संख्या कितनी है? ग्यारह है। कौन कौन से? मैं, तू, आप, यह, वह, जो, सो, कोई, कुछ, कौन, क्या। ये ग्यारह सर्वनाम है विद्यार्थियों आपके सामने लिखे हुए हैं, नोट कर लेना आप सभी विद्यार्थी। देखो मैं फिर कह रहा हूं आपसे, जो मैं हिंदी की क्लासें ले रहा हूं विद्यार्थियों, मैं इनको बड़ा डिटेल से देने की कोशिश कर रहा हूं। प्रत्येक टॉपिक को किसी प्रकार की कोई घास नहीं काटी जा रही है, जितना डिटेल हो सके उतनी डिटेल आपको देने की कोशिश कर रहा हूं। और कुछ विद्यार्थियों का कहना है कि सर इसको थोड़ा फनी टाइप में आप लेके आइए। फनी टाइप में मैं लेके आ सकता हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन विद्यार्थियों मैं चाहता हूं कि आप भी सीरियस होकर आप इसको पढ़ें और सिलेक्शन लें। मैं सिलेक्शन पर काम करना चाह रहा हूं, ना कि फालतू टाइम पास करना चाह रहा हूं। यूट्यूब पे कई लोग हैं जो टाइम पास करते हैं, मैं टाइम पास करने के लिए नहीं आया हूं। फिर आपको बता रहा हूं, मैं आप तक कंटेंट पहुंचाने के लिए आ रहा हूं। जिस दिन आपका सिलेक्शन हो जाएगा उस दिन आप खुद बोलोगे कि सर वास्तव में आपने हमें यूट्यूब पे शानदार मेहनत करवाई थी, अच्छा कंटेंट दिया था, निःशुल्क कंटेंट दिया था। मैं किसी प्रकार का कोई यहाँ पर आपसे शुल्क नहीं ले रहा हूं विद्यार्थियों, निःशुल्क दे रहा हूं, ये मेरी तरफ से है। तो आप इसको जितना अर्जित कर सको विद्यार्थियों कर लो, और जितना जल्दी हो सके सक्सेस हो जाओ विद्यार्थियों। देखिए मेरा जो सब्जेक्ट है, मैं कोशिश करूंगा आपको हंड्रेड परसेंट कंटेंट देने की, और मैं जब पूरी मेहनत कर रहा हूं तो आपसे भी मैं उम्मीद करता हूं कि आप भी पूरी मेहनत करें। अगर आप और हम सब मिलकर अच्छी मेहनत करेंगे तो मैं कह रहा हूं हंड्रेड परसेंट रिजल्ट निकलेगा, हंड्रेड परसेंट मान के चलिएगा आप।
ठीक है विद्यार्थियों, आगे बढ़ते हैं। देखिए सर्वनाम के भेद की बात करें तो सर्वनाम के भेद छह बताए गए हैं। कितने? छह। कुछ वैयाकरण सात भी बताते हैं, कैसे छह कैसे सात है उसके ऊपर हम बड़ा डिटेल से चर्चा करने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले देखो, सर्वनामों की संख्या पूछी जाए तो ग्यारह बताने हैं आपको, और ग्यारह कौन कौन से? मैं, तू, आप, यह, वह, जो, सो, कोई, कुछ, कौन, क्या, ये ग्यारह सर्वनाम है। लेकिन भेद पूछा जाए, प्रकार पूछा जाए तो छह बताने, और छह कौन कौन से होते हैं? पुरुषवाचक सर्वनाम बताना है, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम और संबंधवाचक सर्वनाम और निजवाचक सर्वनाम। ये छह ही बताने हैं आपको विद्यार्थी। बताने? छह बताने। आगे देखते हैं। अर्थ के दृष्टि से सर्वनाम के छह भेद होते हैं। कितने होते हैं? छह होते हैं। कौन कौन से? पुरुषवाचक सर्वनाम। पुरुषवाचक सर्वनाम के भी तीन उपभेद हो जाते हैं, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और एक होता है अन्य पुरुष। कौन सा? अन्य पुरुष। अन्य पुरुष को प्रथम पुरुष भी कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रथम पुरुष भी कहते हैं। और विद्यार्थी देखो कितनी अच्छी बात है, जैसे ही हम सर्वनाम टॉपिक पढ़ते हैं और सर्वनाम टॉपिक में पुरुषवाचक सर्वनाम टॉपिक पढ़ लेते हैं तो उसी के साथ आपका एक और टॉपिक हो जाता है जिसका नाम होता है पुरुष, जिसको इंग्लिश में पर्सन कहते हैं। फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन आपने नाम सुना होगा। फर्स्ट पर्सन कहते हैं उत्तम पुरुष को, सेकंड पर्सन कहते हैं मध्यम पुरुष को, और अन्य पर्सन को, जो अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम होता है इसको थर्ड पर्सन कहते हैं। विद्यार्थियों क्या बोलते हैं? थर्ड पर्सन। और संस्कृत में इसको प्रथम पुरुष कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रथम पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। दूसरा निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, प्रश्नवाचक और संबंधवाचक। संबंधवाचक का एक उपभेद होता है विद्यार्थियों, वो है सहसंबंधवाचक, और इसको कुछ वैयाकरण एक स्वतंत्र भेद मान लेते हैं, तो फिर वो काउंटिंग जब करते हैं तो फिर सात हो जाते हैं। इसी प्रकार एक होता है निजवाचक सर्वनाम। कौन सा होता है? निजवाचक सर्वनाम। तो अभी चर्चा की थी इनके बारे में, सभी छह के छह बारे में। अब एक एक को देख लेते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे विद्यार्थियों पुरुषवाचक सर्वनाम को। किसको? पुरुषवाचक सर्वनाम को पढ़ेंगे, यानी कि पर्सनल प्रोनाउन को पढ़ेंगे। तो ये पुरुषवाचक सर्वनाम के तीन भेद होते हैं। एक तो प्रथम पुरुषवाचक होता है, एक मध्यम पुरुषवाचक होता है, एक उत्तम पुरुषवाचक होता है। प्रथम पुरुषवाचक को ही अन्य पुरुषवाचक कहते हैं। क्या बोलते हैं? अन्य पुरुषवाचक बोलते हैं। अभी चर्चा की थी आपके सामने। देखिए सबसे पहले पुरुषवाचक सर्वनाम की परिभाषा जान लेते हैं तो पुरुषवाचक सर्वनाम होता क्या है। देखिए ऐसे सर्वनाम के शब्द जो स्त्री या पुरुष, देखिए कई बार हम क्या सोचते हैं कि पुरुषवाचक मतलब जो पुरुष के स्थान पर प्रयुक्त होते हो उनको पुरुषवाचक सर्वनाम कहेंगे। ये परिभाषा गलत है। ये पुरुष और स्त्री दोनों के स्थान पर प्रयुक्त होते हैं, इसलिए इनको पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। अगर इनकी पहचान की बात करें तो आपको वाक्य में कौन कौन से सर्वनाम देखने को मिलेगा, तो आपको मिलेगा एक तो मैं, और मैं का बहुवचन क्या होता है? हम। एक मिलेगा आपको तू, और तू का बहुवचन क्या होता है? तुम। क्या होता है? तुम। एक मिलेगा आप, एक मिलेगा ये और वह, वे, और यह वह, तथा इनके जितने भी कारक के रूप बनते हैं। अब कारक के रूप क्या होते हैं इसी लेक्चर में मैं लास्ट में चर्चा करूंगा। जो कारक के अनुसार इनके रूप बने हैं उनको भी बड़ा डिटेल से पढ़ना। लास्ट टाइम तक आप ये मत सोचना कि sir last time video skip कर दे, स्किप नहीं करना। एक एक कंटेंट बहुत महत्वपूर्ण है विद्यार्थियों।
और फिर कह रहा हूं आपको अन्य श्रेय पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, इसको ढंग से पढ़ लो बस। देखिए इनके जितने भी कारक के रूप होते हैं, कौन कौन से होते हैं कारक के रूप के ऊपर हम आगे चर्चा करेंगे। देखिए जैसे मैंने कुछ उदाहरण लिखा है, मैं फिल्म देखना चाहता हूं, तो यहां मैं पुरुषवाचक सर्वनाम है। तू कहता है तो ठीक है, तू यहाँ पर पुरुषवाचक सर्वनाम है। अब कौन सा पुरुषवाचक सर्वनाम है, उत्तम पुरुष है, मध्यम है, अन्य है, वो अभी आगे हम चर्चा करेंगे, एक एक को डिटेल से पढ़ेंगे। मैं घर जाना चाहता हूं, तू जब तक आई तब तक वह चला गया, तो यहाँ तू जो शब्द आया है वो विद्यार्थियों सर्वनाम है और पुरुषवाचक सर्वनाम है। आजकल आप कहाँ रहते हैं, तो आप यहाँ पर पुरुषवाचक सर्वनाम है। अब पुरुषवाचक में देखेंगे तो मध्यम पुरुषवाचक जाएगा, लेकिन अभी तक पढ़ाया नहीं तो आगे हम चर्चा करेंगे जब पढ़ाएंगे तब। आजकल आप कहाँ रहते हैं, तो आप यहाँ पर पुरुषवाचक सर्वनाम है। वे आज मेला देखने जाएंगे, तो वे यहाँ पर पुरुषवाचक सर्वनाम का काम कर रहा है। आप जहां भी रहती है खुशियों का माहौल रहता है, तो आप यहाँ पर क्या है, पुरुषवाचक सर्वनाम के कुछ उदाहरण दिए थे। अब अगर इसके हम भेद देखें विद्यार्थियों, तो इसके तीन उपभेद होते हैं। कितने उपभेद होते हैं? तीन उपभेद होते हैं। एक तो उत्तम पुरुष, दूसरा मध्यम पुरुष और तीसरा अन्य पुरुष। तो सबसे पहला जो भेद है इसका, इसको जान लेते हैं, उत्तम पुरुषवाचक, यानी इसको फर्स्ट पर्सन, अगर पुरुष के अनुसार पढ़ें तो फर्स्ट पर्सन कहते हैं। फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन तीनों पढ़ने। तो जैसे इंग्लिश में आई और वी होता है, इसकी पहचान होती है, तो हिंदी में मैं, हम तथा इनके जितने भी कार्य के रूप है वो इसकी पहचान है। अब उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम किसे कहते हैं? तो विद्यार्थी पुरुषवाचक सर्वनाम के ऐसे शब्द जो वक्ता यानी कि बोलने वाला या कर्ता के स्थान पर प्रयुक्त होते हो उनको उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। किसे कहते हैं? देखिए जिस सर्वनाम का प्रयोग वक्ता, वक्ता की ब्रैकेट में आपको क्या मिल सकता है, कर्ता के लिए होता हो या बोलने वाला वक्ता को ही उत्तम पुरुष कहते हैं विद्यार्थियों, यानी कि बोलने वाले के स्थान पर प्रयुक्त होता हो उनको कहते हैं उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम। और जैसे मैं कहता हूं कि नदियां सूखती जा रही हैं, मैं कहता हूं तो मैं बोल रहा हूं, आप सुन रहे हैं, मैं बोल रहा हूं यानी वक्ता मैं हूं, तो मेरे स्थान पे जो शब्द प्रयुक्त हुआ है उसको कहते हैं उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम। और उदाहरण देख लेते हैं, उदाहरण कम दिए हुए विद्यार्थियों, आगे एक साथ उदाहरण दिए हुए हैं, उनको आपको अलग अलग डिफाइन करना है कि कौन सा उत्तम में जाएगा, कौन सा मध्य में जाएगा, कौन सा अन्य में जाएगा। देखिए मैं पीपीटी पर इसलिए पढ़ा रहा हूं क्योंकि कम समय में अधिक से अधिक कंटेंट आप तक पहुंच सके विद्यार्थियों। जितना कंटेंट आप तक पहुंचेगा उतना ही सफलता के नजदीक आप पहुंचोगे। देखिए दूसरा जो दिया हुआ है पुरुषवाचक सर्वनाम का भेद, वो मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम दिया हुआ है। कौन सा? मध्यम। इसको अगर इंग्लिश में बात करें तो सेकंड पर्सन कहते हैं, और इसके लिए इंग्लिश में जो शब्द आता है वो यू आता है। क्या आता है? यू. देखिए मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम किसे, यानी कि पुरुषवाचक सर्वनाम के ऐसे शब्द जो श्रोता के स्थान पर प्रयुक्त होते हो, श्रोता का मतलब होता है सुनने वाला, उसके स्थान पर प्रयुक्त होते हो तो मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। देखिए, इस सर्वनाम का प्रयोग श्रोता के लिए होता हो, यानी कि सुनने वाला श्रोता को मध्यम पुरुष कहा गया है, इसकी पहचान क्या है? इसकी पहचान है विद्यार्थियों, एक तो तू सर्वनाम आएगा, कौन सा? तू आएगा, और तू का बहुवचन होता है तुम, तू एक वचन में है, तुम बहुवचन में हो जाता है उसका, और अगर आदर सूचक शब्द में लेना है तो आप भी आ जाता है, क्या आ जाता है? आप। तो तू, तुम, आप तथा इनके जितने भी कार्य के रूप बनते हैं विद्यार्थियों, वो सब उत्तम पुरुष, सॉरी मध्यम पुरुष में चले जाएंगे। किसमें चले जाएंगे? मध्यम पुरुष में चले जाएंगे। जैसे इसके कुछ उदाहरण देखते हैं। मैंने आपसे कहा था कि वह बीमार नहीं है, तो यहाँ जो आपसे शब्द है, मैंने आपसे कहा था, मैंने अब मैं बोल रहा हूं, आप सुन रहे हैं, तो श्रोता के लिए जो शब्द आता है उसको बोलते हैं मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। क्या कहते हैं? मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। तीसरा है विद्यार्थियों, जिसका नाम क्या है? अन्य पुरुषवाचक अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम है। और अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम को इस संस्कृत में क्या बोलते हैं? प्रथम पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। क्या बोलते हैं? प्रथम पुरुषवाचक सर्वनाम बोलते हैं। और इसी को इंग्लिश में बात करें तो थर्ड पर्सन कहते हैं। क्या कहते हैं? थर्ड पर्सन कहते हैं। आगे देखिए, अब इसके बारे में ऐसे समझ सकते हैं कि जो वक्ता के स्थान पर प्रयुक्त होते हैं तो उसको तो उत्तम पुरुषवाचक, जो सुनने वाला श्रोता के स्थान पर प्रयुक्त होते हैं उसको मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम, और जो ना वक्ता के स्थान पर प्रयुक्त होता है ना श्रोता के स्थान पर प्रयुक्त होता है बल्कि अन्य के स्थान पर प्रयुक्त होता हो उसे अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। क्या कहते हैं? अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। तो देखिए, जिस सर्वनाम का प्रयोग वक्ता और श्रोता को छोड़कर अन्य के लिए होता हो उसे अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम या प्रथम पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। देखिए, अन्य जिसके बारे में संबंध में बात कही गई हो वह अन्य पुरुष है। यहाँ पर पहचान क्या है इसकी? तो विद्यार्थी इसकी पहचान होती है यह और वह सर्वनाम आते हैं। कौन से आते हैं? एक तो यह सर्वनाम आता है और एक वह सर्वनाम आता है। यह विद्यार्थियों नजदीक के लिए आता है, वह सर्वनाम दूर के लिए प्रयुक्त होता है। किसके लिए? दूर के प्रयुक्त होता है। अगर बात करें यह का बहुवचन क्या बनता है तो ये बनता है, और वह का बहुवचन क्या बनता है? वे बनता है। क्या बनता है? वे। तथा इनके जितने भी कार्य के रूप बनेंगे वो भी सारे किस्म चल जाते हैं विद्यार्थियों, अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम में चले जाएंगे। इसके अलावा इसमें कई बार अन्य में हम आपका भी प्रयोग करते हैं। क्या प्रयोग करते हैं? आपका भी प्रयोग करते हैं। किसी थर्ड पर्सन के लिए जब आप का प्रयोग किया जाता है तो अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम में चल जाता है। जैसे मैंने आपको बताया था कि वह पढ़ने में बहुत तेज है, तो यहाँ वह जो शब्द आया है वो किसमें जाएगा? अन्य पुरुषवाचक में जाएगा विद्यार्थी। किसमें जाएगा? देखिए आ गया, जो बात मैं बोल रहा था आगे आ चुकी है। क्या लिखा हुआ है? यदि आप शब्द का प्रयोग किसी व्यक्ति विशेष का परिचय करवाने के अर्थ में किया जाता है तो वहां यह अन्य पुरुष वाचक सर्वनाम माना जाता है। तो आप विद्यार्थियों अन्य पुरुष में भी होता है, मध्यम पुरुष में भी होता है। कैसे होता है वो आप खुद अंतर देख लेंगे अभी थोड़ी देर बाद में।
देखिए, जैसे उदाहरण लिखा हुआ है, नरेंद्र दामोदर दास मोदी भारत के प्रधानमंत्री है। आप एक मितव्ययी, मितव्ययी का मतलब होता है कम खर्च करने वाले प्रशासक है। ये यहाँ पर जो आप शब्द आया है, आप यहाँ पर कौन सा पुरुषवाचक सर्वनाम है, उत्तम, मध्यम या अन्य? तो ये अन्य में जाएगा, जाएगा अन्य में जाएगा, क्योंकि यहाँ नरेंद्र मोदी का परिचय कराने में आप शब्द का यूज हुआ है, क्योंकि मैं बोल रहा हूं, आप सुन रहे हैं, लेकिन हम बात किसकी कर रहे हैं, थर्ड पर्सन की बात कर रहे हैं, नरेंद्र मोदी की बात कर रहे हैं। इसी प्रकार देखिए विद्यार्थियों, अगला, विराट कोहली क्रिकेट के महान सम्राट कहलाते हैं, आप भावी क्रिकेटरों के पथ प्रदर्शक भी है। तो यहां मैं बोल रहा हूं, मैं वक्ता हूं, आप श्रोता, आप सुन रहे हैं, लेकिन हम बात किसकी कर रहे हैं, विराट कोहली की बात कर रहे हैं, विराट कोहली का परिचय दे रहे हैं विद्यार्थियों। तो यहां जो आप शब्द आया विराट कोहली के लिए आया है, यानी कि ना तो मैं बोलने वाले के लिए आया है, ना सुनने वाले के लिए आया है, बल्कि अन्य के लिए आया है। इसलिए यहां आप किसमें चला जाएगा, अन्य पुरुष में चला जाएगा विद्यार्थियों। किस चला जाएगा, अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम में चला जाएगा। नोट इंपोर्टेंट है। देखिए, जो उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम है और मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम है, इनको प्रधान पुरुष या मुख्य पुरुष की श्रेणी में माना जाता है, जबकि अन्य पुरुष जो होता है उसको अप्रधान या गौण पुरुष भी कहते हैं विद्यार्थियों। किसमें माना गया उसको, गौण माना गया या अप्रधान माना गया है। इसी प्रकार जो सर्वनाम के और भी भेद होते हैं, जैसे अभी देखिए छह भेद की बात कर रहे हैं हम, छह में से कौन कौन सा, पुरुषवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, संबंधवाचक और प्रश्नवाचक और निजवाचक। अब आगे हम चर्चा करेंगे निश्चयवाचक सर्वनाम की और अनिश्चयवाचक सर्वनाम के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। तो सबसे पहले है निश्चयवाचक सर्वनाम, जिसका दूसरा नाम मिलता है संकेतवाचक सर्वनाम। क्या मिलता है? संकेतवाचक सर्वनाम। जब भी कोई सर्वनाम का भेद आ रहा है तो उसके बारे में सामान्य जानकारी, जैसे उसका, उसकी परिभाषा क्या है, उसका अर्थ क्या है, उसकी पहचान क्या है और उसके उदाहरण, क्योंकि उदाहरणों से प्रश्न बनता है और पहचान से भी कई बार प्रश्न बन जाता है। तो सबसे पहले डेफिनेशन देख लेते हैं। वे सर्वनाम के शब्द जो किसी वस्तु, पदार्थ, प्राणी, स्थान आदि का निश्चितता का बोध कराते हो विद्यार्थी, निश्चित स्पष्ट है जो शब्द लिखा हुआ है निश्चयवाचक सर्वनाम, इसी से पता है जिससे निश्चितता का बोध होता हो निश्चयवाचक, और जिससे निश्चितता का बोध नहीं होता हो अनिश्चयवाचक। बहुत सरल है विद्यार्थी, इतना कठिन नहीं है। देखिए और क्या परिभाषा दिखी हुई है, जिस सर्वनाम से किसी वस्तु, व्यक्ति अथवा पदार्थ के विषय में ठीक ठीक निश्चित ज्ञान हो, निश्चयवाचक सर्वनाम कहलाता है। मैं क्या करता हूं विद्यार्थियों, हमेशा मेरी एक आदत रही है कि इसकी जो परिभाषा है वो निश्चित तो है नहीं, कई प्रकार की परिभाषाएं मिलती है। जो भी परिभाषा विद्यार्थी के माइंड में जाए वैसी मैं परिभाषा, दो तीन परिभाषा लिख के लाता हूं हमेशा, तो आपको जो उचित लगे वो याद कर लें। और अगर जिसको याद नहीं करनी, जिसको केवल समझना है कि निश्चयवाचक सर्वनाम किससे कहते हैं, तो देखो पहली बात तो सर्वनाम का काम क्या है, संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होना, और संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होकर अगर निश्चितता का बोध करा दे या किसी संकेत या इशारे का बोध करा दे तो उसे निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। बस बहुत सरल है, ऐसे याद कर लें आप।
देखिए, निश्चयवाचक सर्वनाम से पास या दूर की वस्तु का निश्चित बोध होता है। इसकी पहचान की अगर हम बात करें विद्यार्थियों तो पहचान इसकी यह, वह, ये और वे, ये इसकी पहचान है। तथा इनके जितने भी कार्य के रूप बनेंगे, जो कार्य के रूप है, आगे हम देखेंगे कार्य के रूप कैसे चलते हैं, तो कार्य के रूप ये सारी इसकी पहचान हो जाएगी। यह, वह, ये, वे तो है ही है, तथा इनके जितने भी कार्य के रूप है वो भी इसकी पहचान होती है। आगे देखते हैं नोट, इन शब्दों के आगे संज्ञा सर्वनाम शब्द आ जाए अगर, तब ये सर्वनाम नहीं रहते, संकेतवाचक विशेषण बन जाते हैं। और संकेतवाचक विशेषण बोलो या सार्वनामिक विशेषण बोलो, बात एक ही। आगे जब हम एक टॉपिक पढ़ेंगे उसका नाम है विशेषण। और विशेषण किसे कहते हैं? जो संज्ञा सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताते हैं। देखो संज्ञा तो किसे कहते हैं? किसी व्यक्ति, जगह, स्थान, प्राणी, जाति या भाव का बोध कराने वाले शब्दों को क्या कहते हैं? संज्ञा। और संज्ञा के स्थान पर जो शब्द प्रयुक्त होते हैं उनको बोलते हैं सर्वनाम। और ऐसे शब्द जो संज्ञा और सर्वनाम दोनों की विशेषता बताते हैं उसको क्या कहते हैं? विशेषण कहते हैं। क्या कहते हैं? विशेषण। और विशेषण के द्वारा जिन संज्ञा सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताई जाती है उसे विशेष से कहते हैं। विद्यार्थी क्या कहते हैं? विशेष से कहते हैं। आगे अगला टॉपिक जो आएगा सर्वनाम के बाद में वो विशेषण ही आएगा। और विशेषण के बारे में भी विद्यार्थियों बड़ा डिटेल से चर्चा करेंगे, विशेषण क्या होता है, अवस्थाएं क्या होती है। हम हमारे टॉपिक से भटक जाएंगे। अभी केवल हम चर्चा करते हैं सर्वनाम के ऊपर। किसके ऊपर? सर्वनाम के ऊपर चर्चा कर रहे हैं। नहीं तो आप कहोगे सर कहाँ संज्ञा में ले जाते हो, कभी विशेषण में ले जाते हो और कभी क्रिया में ले जाते हो। विद्यार्थियों देखो, वास्तविकता बता देता हूं आपको। हिंदी को अगर सही तरीके से आपको समझना है तो सारे टॉपिक आने चाहिए। मैं तो ये कहता हूं हिंदी व्याकरण के अगर सारे टॉपिक अगर आपको आगे ना, तो फिर मैं कह रहा हूं कोई सा भी एग्जाम दे लेना, 95, 96, 97, 100 भी कर सकते हो। तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितनी मेहनत करते हैं। अब आप क्या करते हैं, आपके सिलेबस में चार पांच टॉपिक दिए हुए रहते हैं, आप चाहो चार पांच टॉपिकों को हंड्रेड परसेंट कर लो तो हंड्रेड परसेंट नहीं होते हैं, क्योंकि इसके हर टॉपिक एक दूसरे से लिंक है विद्यार्थियों। कई कई बार तो हम पढ़ाते हुए समझ सोचने को मजबूर हो जाते हैं कि पहला टॉपिक ले तो कौन सा ले, क्योंकि जैसे संज्ञा पढ़ाते हैं तो उसमें प्रत्यय की आवश्यकता पड़ती है, उसमें हमें सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, अव्यय सबकी आवश्यकता पड़ती है। और अव्यय कब सीखेंगे? जब आपको विकारी शब्द आएंगे, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया ही आएगी, और सब टॉपिक एक दूसरे से लिंक, कुल मिला के बात ये। तो आप कोशिश करो सभी टॉपिकों को पढ़ने की, और मैं क्रमबद्ध तरीके से पढ़ाने की आपको कोशिश कर रहा हूं। फिर भी जैसे अगर कोई टॉपिक की जरूरत पड़ती है तो सामान्य जानकारी मैं दे देता हूं उसके साथ, और अगर प्रत्यक्ष से पढ़ाने की आवश्यकता है तो मैं प्रत्यक्ष उस टॉपिक को पढ़ाऊंगा, आप देख लेना आगे। देखिए फिर नोट डाला हुआ है, यह वह सर्वनाम पुरुषवाचक में भी प्रयुक्त होते हैं और निश्चयवाचक दोनों में ही आते हैं। अब इसके उदाहरणों की देख लेते हैं हम, कुछ उदाहरण है। जैसे यह अच्छा है तो ये यह यहाँ पर विद्यार्थियों किसका काम कर रहा है? निश्चयवाचक सर्वनाम का काम कर रहा है। वह तो राम है, वह तो राम है, तो यहाँ पे निश्चयवाचक का काम कर रहा है। वह बुरे हैं, वह उसका घर है, ये ठीक है, वह तो राम है, ये वापस रिपीट।
ये अच्छे हैं, ये बहुवचन में आ गया, वे बुरे हैं। सामने जो बड़ा सा घर दिखाई दे रहा है वह मेरा है। ये सब निश्चयवाचक सर्वनाम के उदाहरण जिन पे ये अलग कलर से लिया गया, नीले वाले कलर से। इस पुस्तक को देखो, ये कितनी उपयोगी है। तो ये है यहाँ पर निश्चयवाचक सर्वनाम है। इस वर्ष भी उसी को पुरस्कृत किया गया। तो ये उसी जो शब्द है यहाँ पर, ये कौन किसका उदाहरण है? ये भी निश्चयवाचक सर्वनाम का उदाहरण है। आगे देखते हैं, ये घर मेरा है, यह घर मेरा है। तो विद्यार्थी, मैंने पहले बताया था कि अगर इन सर्वनामों के साथ अगर कोई संज्ञा शब्द प्रयुक्त हो जाए साथ में, तो ऐसी स्थिति में ये सर्वनाम नहीं रहकर विशेषण की तरह प्रयुक्त होने लग जाता है। और विशेषण के भी कौन से भेद में चल जाता है, तो सार्वनामिक विशेषण में चला जाता है। और सार्वनामिक विशेषण को ही हम कहते हैं संकेत बोधक या संकेतवाचक विशेषण कहते हैं। तो यहाँ यह जो शब्द आया है ये सर्वनाम नहीं है, ये सर्वनाम का काम नहीं कर रहा है विद्यार्थियों, ये किसका काम कर रहा है? विशेषण का काम कर रहा है। और विशेषण में भी कौन सा विशेषण? सार्वनामिक विशेषण। और सार्वनामिक विशेषण ना मिले तो संकेतवाचक विशेषण। कौन सा? संकेतवाचक विशेषण का काम कर रहा है। ये मेरा घर है, तो यहां पर ये काम सर्वनाम का कर रहा है। देखो यहां यह किसका काम कर रहा है? सर्वनाम का काम कर रहा है। सर्वनाम में भी कौन सा? निश्चयवाचक सर्वनाम का काम कर रहा है। अब मिक्स में उदाहरण मिलेंगे आपको सारे। ये मेरा भाई है, ये विद्यार्थियों सर्वनाम है यहाँ पर यह है, और कौन सा? अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम है। मैं उनसे बात करूंगा। विद्यार्थियों एक बात याद रखना, एक वाक्य में कितने सर्वनाम आ सकते हैं, पहले तो आप कमेंट करके बताओ। एक जो वाक्य है उसमें अधिकतम कितने सर्वनाम आ सकते हैं, प्लीज कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। देखिए यहां मैं उत्तम पुरुषवाचक का उदाहरण है और उनसे अन्य पुरुषवाचक का उदाहरण है, और बात क्या है यहाँ पर संज्ञा है और करूंगा क्या है क्रिया। ये वाक्य का पोस्टमार्टम किया हुआ पूरा। इसी प्रकार यह वही गाय है, ये सर्वनाम का काम कर रहा है, निश्चयवाचक सर्वनाम का काम कर रहा है। वह बिलायती चूहा है, ये भी सर्वनाम का काम कर रहा है। देखिए आजकल यह कुछ नहीं खाता है, वह एक बार फिर दौड़ प्रतियोगिता में दूसरे स्थान पर रहा। तो नोट, उक्त दोनों उदाहरण पुरुषों के लिए होने के कारण इनको पुरुषवाचक में रखा गया है। विद्यार्थियों आप पता नहीं कब कमेंट करेंगे, लेकिन मैं आपको बता देता हूं, एक जो सेंटेंस होता है, एक वाक्य होता है, उसमें अधिकतम कितने प्रोनाउन यानी कि सर्वनाम प्रयुक्त हो सकते हैं, तो अधिकतम कितने भी सर्वनाम प्रयुक्त हो सकते हैं वो वाक्य के ऊपर डिपेंड करता है कि वाक्य कितना बड़ा है। एक ऐसा नहीं है कि एक वाक्य में एक सर्वनाम आए, नहीं विद्यार्थियों, एक से अधिक सर्वनाम आ सकते हैं, एक जैसे भी आ सकते हैं, सारे पुरुषवाचक के उदाहरण भी हो सकते हैं और अन्य वाले भी हो सकते हैं। अन्य का मतलब जैसे संबंध का भी हो सकता है, प्रश्नवाचक का भी हो सकता है, निज का भी उदाहरण हो सकता है। तो आपको इतना ध्यान रखना है कि एक वाक्य में एक से अधिक सर्वनाम के शब्द प्रयुक्त हो सकते हैं और उनके भेद समान भी हो सकते हैं और पृथक पृथक भी हो सकते हैं। ये थोड़ा सा ध्यान रखना विद्यार्थियों।
ओके विद्यार्थियों, मेरी आदत रही है हमेशा आप लोगों से रिक्वेस्ट करने की। मेरी एक और रिक्वेस्ट ये है कि जो अपना यूट्यूब चैनल है इसको जिन विद्यार्थियों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले तो वो सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपको हमारे कंटेंट कैसे लग रहे हैं, जो भी लेक्चर आ रहे हैं अगर आपको अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ आप इसको लाइक कीजिए और अधिक से अधिक अपने साथियों के साथ इसको शेयर कीजिए और कमेंट्स बॉक्स में लिख दीजिए कि आपको ये हमारा जो वीडियो है वो कैसा लग रहा है। विद्यार्थियों, उम्मीद कर रहा हूं अच्छा लग रहा होगा, क्योंकि विद्यार्थियों हम जब कोई वीडियो लेके आते हैं, कोई लेक्चर लेके आते हैं तो उससे पहले बहुत मेहनत करते हैं हम। चार से पाँच घंटा प्रत्येक लेक्चर के लिए पहले मेहनत करनी होती है, इस शानदार तरीके से पीपी को आपके सम्मुख प्रस्तुत करनी होती है, तो उसके लिए पहले मेहनत करते हैं। जब आपके लिए हम इतनी मेहनत कर रहे हैं विद्यार्थियों, तो आपका भी फर्ज बनता है कि आप भी थोड़ी सी मेहनत ये कर दें कि एक तो जो लाइक वाला बटन है उसको प्रेस कर दें और इसको शेयर करने में अपना कुछ नहीं जाता विद्यार्थी। स्टेटस लगा लो, जो अपने ग्रुप्स बने हुए हैं उन ग्रुप्स में शेयर कर दो इसको, क्या बिगड़ जाएगा आपका, कुछ नहीं बिगड़ेगा विद्यार्थियों। लेकिन हम उससे थोड़े बहुत मोटिवेट होते हैं कि यार बच्चों के लिए हम इतना कुछ कर रहे हैं और बच्चे भी हमारे साथ हैं। ठीक है विद्यार्थियों, आगे बढ़ते हैं। देखिए अब इसका जो अगला भेद है सर्वनाम का, उसका नाम है अनिश्चयवाचक सर्वनाम। कौन सा? निश्चयवाचक सर्वनाम के ऊपर हमने चर्चा कर ली, अब अनिश्चयवाचक सर्वनाम के ऊपर हम चर्चा करेंगे। तो अनिश्चयवाचक सर्वनाम, तो देखिए इसकी सबसे पहले परिभाषा देखो, एक लाइन में अगर आप सीखना चाहते हो, सर्वनाम के ऐसे शब्द जिनसे निश्चितता का बोध नहीं होता हो उन्हें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। ये तो है सरल शब्दावली में। अब आगे देखते हैं यहाँ क्या लिखा हुआ है। वे सर्वनाम शब्द जिनसे किसी वस्तु, पदार्थ, प्राणी या स्थान आदि की निश्चित ज्ञान नहीं होता हो उन्हें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। और जिसके ये परिभाषा समझ में नहीं आए वो इस परिभाषा को याद कर लो। जो सर्वनाम किसी ऐसे व्यक्ति, पदार्थ का बोध कराए जिसका कोई पता ठिकाना ज्ञात न हो, अर्थात जिस सर्वनाम से किसी व्यक्ति या पदार्थ का निश्चित बोध न हो उसे अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। अगर अनिश्चयवाचक सर्वनाम की हम पहचान की बात करें तो इसको कैसे पहचानेंगे, क्योंकि मूल रूप से सर्वनाम कौन कितने होते हैं, ग्यारह होते हैं। मैंने बताया आपको कौन कौन से होते हैं, मैं, तू, आप, यह, वह, जो, सो, कोई, कुछ, कौन, क्या, ये होते हैं। अब इसमें से कौन कौन से मिलेंगे आपको, एक तो कोई मिलेगा, एक कुछ मिलेगा और एक किसी मिलेगा। तथा इनके जितने भी कार्य के रूप होते हैं वो भी इसकी पहचान में आ जाते हैं। देखिए कोई किसी सर्वनाम का प्रयोग हमेशा प्राणीवाचक संज्ञाओं के स्थान पर किया जाता है तथा कुछ का कुछ जो सर्वनाम है उसका अप्राणीवाचक सर्वनाम के स्थान पर किया जाता है। विद्यार्थियों कहां पर किया जाता है, अप्राणीवाचक जो संज्ञाएं होती हैं, सर्वनाम नहीं आएगा, संज्ञा आएगा।
आगे देखते हैं। देखिए जैसे उदाहरण है, कोई नाच रहा है, कोई नाच रहा है, हमें क्या पता कौन नाच रहा है, तो निश्चितता का बोध नहीं हो रहा, अनिश्चितता का बोध करा रहा है। आपकी जेब में से कुछ गिर गया, क्या गिरा हमें क्या पता, तो कुछ गिर गया मतलब निश्चितता का बोध नहीं हो रहा है। अरे परीक्षा आ गई, कुछ तो पढ़ो, तो यहाँ कुछ अनिश्चयवाचक सर्वनाम है। किसी का मोबाइल गिर गया, तो किसी जो शब्द है यहाँ पर ये विद्यार्थियों अनिश्चयवाचक सर्वनाम का उदाहरण है। आगे देखो, किसी का फोन आया है, उसके हाथ में कुछ है, कोई आया था और कुछ देकर गया था, कोई आया घर में कुछ नहीं है, तो ये कोई या कुछ जो भी आ रहे हैं ये सारे अनिश्चयवाचक सर्वनाम के उदाहरण है। आगे देखते हैं, देखो कुछ दे दो तो कुछ अनिश्चयवाचक सर्वनाम, आपके घर पर कोई आया था, यहाँ कोई अनिश्चयवाचक का उदाहरण है। कुछ दे दीजिए तो कुछ भी किसका उदाहरण है, अनिश्चयवाचक का उदाहरण है। कुछ काम करो तो ये अनिश्चयवाचक का उदाहरण है। किसी ने सच ही कहा, सत्य की जीत होती है, तो यहाँ किसी शब्द है वो क्या है, अनिश्चयवाचक सर्वनाम का उदाहरण है विद्यार्थियों। किसका? अनिश्चयवाचक सर्वनाम का उदाहरण है। विद्यार्थियों ये अपना एप्लीकेशन है, जिन विद्यार्थियों को अगर पर्टिकुलर किसी एक एग्जाम की तैयारी करनी है तो यहाँ पर सभी भर्ती, जितनी भी भर्तियां हैं उनकी लगभग सभी के कोर्स यहाँ लॉन्च कर दिए गए हैं। तो आप हमारे जो एप्लीकेशन है वेदांत क्लासेज नाम से, इसको आप गूगल प्ले पे जाएंगे तो सर्च करेंगे तो Vedant Classes Ajmer नाम से आप सर्च करना, ये आ जाएगा, उसका ये लोगो है। आप उस पर जो भी कोर्स पसंद आए उसको ले लेना। और इसमें कुछ फ्री कंटेंट भी है, आप उनका भी फायदा उठा सकते हैं। फ्री टेस्ट सीरीज है, आप उनका भरपूर फायदा उठा सकते हैं, उसके लिए भी आपके लिए सुविधा उपलब्ध है यहाँ पर। आगे देखिए, अब अगला जो भेद है, अगला भेद की बात करें तो अगला भेद का नाम है प्रश्नवाचक सर्वनाम। कौन सा है? प्रश्नवाचक सर्वनाम है। और प्रश्नवाचक सर्वनाम की सबसे पहले तो वही परिभाषा जानते हैं। तो देखिए, सर्वनाम के ऐसे शब्द जो संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होकर किसी पर्सन का बोध कराते हो तो उनको क्या कहते हैं? प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। यहाँ क्या लिखा हुआ है? वे सर्वनाम शब्द जिनसे प्रश्न करने का भाव उत्पन्न होता हो उन्हें प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। जिस सर्वनाम से प्रश्न का बोध होता है उसी को प्रश्नवाचक सर्वनाम कहा जाता है। कितनी सरल परिभाषा है, ज्यादा दिमाग लगाने की आवश्यकता ही नहीं है। इसकी पहचान क्या है? तो विद्यार्थियों कौन, क्या, कितना, कैसे, कहां, कब, क्यों, किस लिए, किसके या किसने, तथा इनके जितने भी कार्य के रूप बनते हैं वो इसकी पहचान के अंतर्गत आ जाते हैं। देखिए, कौन, किसे, किसने, किसको का प्रयोग हमेशा प्राणीवाचक संज्ञाओं के लिए किया जाता है और क्या का जो प्रयोग किया जाता है वो अप्राणीवाचक संज्ञा के स्थान पर किया जाता है विद्यार्थी पर अप्राणीवाचक। थोड़ा नोट करके रखना, इनको भी कई बार पूछ लिया जाता है। तो आपका नाम क्या है, तो यहाँ क्या प्रश्नवाचक सर्वनाम का काम कर रहा है। अगर पूछा जाए ये आपका क्या है यहाँ पर, तो आपका विद्यार्थी पुरुषवाचक सर्वनाम है। आपका क्या है यहाँ पर? पुरुषवाचक सर्वनाम है। और पुरुषवाचक में भी कौन सा है? मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम है, ध्यान रखना।
इसी प्रकार आगे देखते हैं, आज कौन कौन जल्दी आए, तो कौन कौन यहाँ पर प्रश्नवाचक सर्वनाम है। देखो तो कौन आया है, कौन यहाँ पर प्रश्नवाचक सर्वनाम का काम कर रहा है। यहाँ कौन है जो मुझे नहीं जानता, तो यहाँ पर कौन जो प्रश्नवाचक सर्वनाम है। दूध में क्या गिर गया, दूध में क्या गिर गया, एक तो आता दूध में कुछ गिर गया, कुछ गिर गया मतलब अनिश्चयवाचक में चला जाएगा, लेकिन क्या गिर गया ये प्रश्नवाचक में जाएगा। और विद्यार्थियों अगर सेंटेंस आता है, कोई वाक्य आता है, तो उसके बाद में प्रश्नवाचक चिन्ह भी आ जाता है। क्या आ जाता है? प्रश्नवाचक चिन्ह। तो आप उस वाक्य को भी देख सकते हैं, लेकिन हम विद्यार्थियों वाक्य नहीं पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं शब्द। क्या पढ़ रहे हैं? शब्द पढ़ रहे हैं। तो शब्द के बारे में नॉलेज होनी चाहिए बस। फिर आगे देखिए, वह क्या चाहता है, वह क्या चाहता है, तो क्या यहाँ पर प्रश्नवाचक सर्वनाम है। आपने क्या खाया, तो यहाँ क्या क्या है, प्रश्नवाचक सर्वनाम का काम कर रहा है। आगे देखते हैं, इसी प्रकार एक सर्वनाम का भेद है विद्यार्थियों, संबंधवाचक सर्वनाम। कौन सा? संबंधवाचक सर्वनाम है। और संबंधवाचक सर्वनाम से भी कई बार प्रश्न बनते हैं, तो इसको देख लेते हैं। सबसे पहले इसकी परिभाषा जान लेते हैं कि परिभाषा क्या है। जिस सर्वनाम से एक शब्द या वाक्य का दूसरे शब्द या वाक्य से संबंध <clears throat> जाना जाता है उसे संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। देखिए, वे यह दूसरी परिभाषा इस प्रकार लिखी हुई है, वे सर्वनाम जो दो पदों में संबंध बताने का काम करते हैं उन्हें संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। जहां पर दो वस्तुओं अथवा व्यक्तियों का पारस्परिक संबंध प्रकट होता हो वहां संबंधवाचक सर्वनाम होता है। इतनी सारी परिभाषाएं आपके सामने लिखी विद्यार्थियों, जो भी आपको सरल लगे उसको आप नोट कर सकते हैं। इसकी पहचान क्या है? तो इसकी पहचान विद्यार्थियों, जो संबंधवाचक सर्वनाम है ज्यादातर जोड़े से आते हैं। कैसे आते हैं? जोड़े से आते हैं। दूसरा जो जोड़ा होता है उसको सह संबंधवाचक माना जाता है। कुछ वैयाकरण जो सह संबंधवाचक है उसको एक स्वतंत्र भेद मान लेते हैं। तो इस प्रकार फिर सर्वनाम के भेद कितने हो जाते हैं? सात हो जाते हैं। और जो नहीं मानते उनके अनुसार छह होते हैं। और आपको छह और सात दोनों आ जाए तो आपको छह करके आना है। तो जो सो, जैसा वैसा, जैसी वैसी, जब तब, जितना उतना, जिसकी उसकी, जो वह, ये सब इसकी पहचान है। सर्वनाम शब्द कैसे आते हैं विद्यार्थियों? जोड़े से आते हैं। कैसे आते हैं? जोड़े से आते हैं, आपके सामने लिखा हुआ है। आगे देखिए, जैसे उदाहरण लिखा हुआ है, जैसी करनी वैसी भरनी। तो यहाँ जो सब दो शब्द आए, एक तो जैसी और एक वैसी। तो जैसी तो है यहाँ पर संबंधवाचक, कौन सा है? संबंधवाचक, और वैसी है सह संबंधवाचक, सह संबंधवाचक। और सह संबंधवाचक विकल्प में ना मिले तो केवल हम इसको संबंधवाचक मानेंगे। तो आपसे पूछा जाएगा जैसी करनी वैसी भरनी में सह संबंधवाचक सर्वनाम कौन सा है? तो वैसी। कौन सा है? वैसी। और सह संबंध पूछे नहीं, संबंधवाचक सर्वनाम कौन कौन से? तो दो प्रयुक्त हो रहे हैं, जैसी और वैसी। और मैंने कहा ज्यादातर ये कैसे आते हैं? जोड़े में प्रयुक्त होते हैं। ओके, जो करेगा सो भरेगा, जैसा बीज बोओगे वैसा काटोगे, जैसा बीज बोओगे विद्यार्थियों वैसा काटोगे, जिसकी लाठी उसकी भैंस, जो दरवाजे पर खड़ा है वह बहुत सुंदर है। तो जो और वह, देखिए यहाँ वह किसका काम कर रहा है? संबंधवाचक का काम कर रहा है। क्या काम कर रहा है? संबंधवाचक का काम कर रहा है। संबंधवाचक विकल्प में ना हो तो सह संबंधवाचक कह सकते हो आप इसको। क्या कह सकते हो? सह संबंधवाचक कह सकते हो।
अब यह वह आपको कहां देखने को मिला था? अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम में। और यह वह और कहां देखने को मिला था? निश्चयवाचक सर्वनाम में। और ये वह विद्यार्थी और कहां मिल गया? सह संबंध में मिल गया या संबंधवाचक में मिल गया, यहां पर भी हम ले जा सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि किसी एक शब्द को आप रट के बैठ जाओ कि आप शब्द तो केवल मध्यम पुरुष में जाएगा, अन्य जगह जाएगा नहीं। विद्यार्थियों, आप भी मध्यम पुरुष में प्रयुक्त होता है, अन्य पुरुष में प्रयुक्त होता है और साथ ही में निजवाचक में प्रयुक्त होता है। तो कुछ सर्वनाम के शब्द है वो एक से अधिक उनके जो भेद होते हैं उनमें प्रयुक्त हो सकते हैं, केवल उनकी पहचान आपको पता होना चाहिए। किसी शब्द को रटना नहीं है, समझना सीखो विद्यार्थियों। क्या सीखो? समझना। आगे देखिए, जो जागेगा सो पावेगा, तो जो सो यहाँ पे संबंधवाचक है, लेकिन जब पुरानी हिंदी में यहाँ पर सो प्रयुक्त होता था, आजकल इसकी जगह पर क्या प्रयुक्त होने लग गया? वह प्रयुक्त होने लग गया। जैसे जो जागेगा वह पावेगा शब्द यूज होने लग गया। इसी प्रकार जो सोवेगा सो खोवेगा, इसकी जगह पर आजकल आधुनिक जो हिंदी है उसमें बात करें तो वह शब्द यूज होने लग गया है। इसी प्रकार जो जहां की भावना सो ताही के पास, तो सो की जगह पर क्या आ सकता है? वह आ सकता है। जो सत्य बोलता है वह, वह नहीं डरता है, तो जो और वह यहाँ पर संबंधवाचक का काम कर रहे हैं विद्यार्थियों। किसका कर रहे हैं? संबंधवाचक का। नोट डाल के कुछ लिखा हुआ है, लिखा हुआ है सह संबंधवाचक। जैसे अभी जगह पर आ रहा था, कई जगह सो आ रहा था, कई जगह वह आ रहा था। कुछ विद्वान इसे भी सर्वनाम का भेद मानते हैं और सर्वनाम के भेद फिर इस प्रकार कितने हो जाते हैं? सात। लेकिन आपको सर्वनाम के भेद कितने बताने हैं? छह ही बताने हैं। सर्वनाम के छह भेद होते हैं और छह कौन कौन से होते हैं अभी मैंने आपको लिखाया, कमेंट करके बताना विद्यार्थियों। संबंधवाचक, सॉरी ये वाक्य लिखा हुआ है, जो दरवाजे पर खड़ा है वह भूखा प्रतीत होता है। तो यहाँ जो को तो क्या बताया गया? संबंधवाचक बताया गया है, और वह को क्या बताया गया है? सह संबंधवाचक बताया गया है। और सह संबंधवाचक विकल्प में ना हो तो संबंधवाचक ही करके आ जाना। आगे देखते हैं, अगला विद्यार्थी जो आता है वो निजवाचक सर्वनाम आता है। कौन सा आता है? निजवाचक सर्वनाम आता है। सर्वनाम का अगला जो भेद है वो देखिए, वे सर्वनाम सब जिनको कर्ता वक्ता, कर्ता की जगह पर वक्ता मिल सकता है, वक्ता स्वयं के लिए प्रयुक्त करता है, स्वयं खुद के लिए प्रयुक्त करता है, उन्हें निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे स्वयं, खुद, स्वतः, अपने आप, निज, आप, अपना या अपने, ऐसे शब्द आपको देखने को मिलेंगे। देखिए, अपनापन प्रकट करना हो, निजवाचक सर्वनाम वस्तुतः पुरुषवाचक सर्वनाम का ही भेद था, लेकिन कुछ वैयाकरणों ने इसको स्वतंत्र भेद मान लिया और हम भी स्वतंत्र भेद ही मान रहे हैं और स्वतंत्र भेद मानकर ही इसका अध्ययन कर रहे हैं।
देखिए, रमेश ये कार्य स्वयं कर लेगा तो स्वयं यहाँ पर निजवाचक सर्वनाम का उदाहरण है। मैं ये कार्य आप कर लूँगा तो आप निजवाचक है यहाँ पर। जितने भी ये नीले अक्षर में दिए गए हैं, ये सारे विद्यार्थियों कैसे हैं? निजवाचक के उदाहरण है। मैं आप चला जाऊँगा तो आप यहाँ पर निजवाचक का काम कर रहा है और मैं स्वयं वहीं से आया हूँ तो स्वयं यहाँ पर निजवाचक का काम कर रहा है। मैं अपनी पुस्तक पढ़ रहा हूँ तो अपनी जो शब्द आया है यहाँ पर निजवाचक सर्वनाम का उदाहरण है। किसका है? निजवाचक का। और विद्यार्थियों, कुछ उदाहरण मैंने मिश्रित उदाहरण भी दे दिए हैं जिससे आपकी नॉलेज का पता चले कि आपके टॉपिक कितना समझ में आया है। हालाँकि मैंने यहाँ स्पष्ट कर रखा है, देखो आप कहाँ से आ रहे हैं तो यहाँ जो आप शब्द आया है ये आप विद्यार्थी निजवाचक में नहीं जाएगा, यहाँ आप जाएगा पुरुषवाचक सर्वनाम में। और देखो आप कहाँ से हैं, मैं बोल रहा हूँ, आप सुन रहे हैं, मैं आपके लिए यूज ले रहा हूँ आप, तो यहाँ आप पुरुषवाचक सर्वनाम में जाएगा। किस जाएगा? पुरुषवाचक सर्वनाम में जाएगा। और पुरुषवाचक में भी कौन सा? मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम का उदाहरण होगा आप। दूसरा, आप आजकल कहाँ रहती हैं, तो आप यहाँ श्रोता के लिए आ रहा है तो इसमें भी क्या चला जाएगा? मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम में आप चला जाएगा। मैं आपसे मिलना चाहता हूं, मैं आपसे मिलना चाहता हूं, वैसे नहीं मिलना चाहता विद्यार्थियों, ये केवल एग्जाम की दृष्टि से या जो उदाहरण आ गया उसकी दृष्टि से मैं आपसे बात कर रहा हूं। देखिए, मैं आपसे मिलना चाहता हूं तो यहाँ पे जो आपसे शब्द आया है ये विद्यार्थियों मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम का उदाहरण है। गांधी जी अहिंसा के पुजारी थे, आपने असहयोग आंदोलन चलाया, तो यहाँ पर जो आपने शब्द आया है वो किसमें जाएगा? वो पुरुषवाचक में जाएगा, लेकिन पुरुषवाचक में मध्यम पुरुष में नहीं जाकर अन्य पुरुष में जाएगा। किसमें जाएगा? अन्य पुरुष में जाएगा। देखो मैं बोल रहा हूं, आप सुन रहे हैं, और क्या सुन रहे हैं आप? <clears throat> Gandhi अहिंसा के पुजारी थे, आपने असहयोग आंदोलन चलाया, तो ये अन्य पुरुषवाचक का उदाहरण है। वह औरों की नहीं अपने आप को सुधार रहा है, अपने आप को, यहाँ पे विद्यार्थियों निजवाचक का उदाहरण है। ये किसका उदाहरण है? निजवाचक का उदाहरण है। वह आपसे मिलने आया था लेकिन उसे कोई नहीं मिला, तो यहाँ जो आपसे शब्द है ये मध्यम पुरुष में चला जाएगा। किसमें चला जाएगा? मध्यम पुरुष में चला जाएगा। इसी प्रकार आपने पानी में क्या मिलाया, तो आपने, मैं पूछ रहा हूं आपसे, आप सुन रहे हैं तो श्रोता के लिए प्रयुक्त हुआ है, तो यहाँ पर आपने किसके लिए चला जाएगा? मध्यम पुरुषवाचक में चला जाएगा। और विद्यार्थी पानी की याद आएगी तो गला भी थोड़ा खराब हो रहा है, मैं पानी पी लेता हूं। अब देखिए विद्यार्थियों, आप जयपुर से कब लौटे, तो यहाँ आप शब्द श्रोता के लिए आया है, अर्थात मध्यम पुरुष में चला जाएगा। किसमें चला जाएगा? मध्यम पुरुष में चला जाएगा। महात्मा गांधी राष्ट्रपिता कहलाते हैं, आप स्वतंत्रता आंदोलन के अग्रदूत रहे हैं। यहाँ जो आप शब्द जाएगा वो किसमें जाएगा? अन्य पुरुष में जाएगा। किसमें जाएगा? अन्य पुरुष में जाएगा। क्यों गया? क्योंकि यहाँ अन्य की बात की जा रही है, थर्ड पर्सन की बात की जा रही है। मैं वक्ता हूं, आप श्रोता है, और हम बात किसकी कर रहे हैं? गांधी जी की बात कर रहे हैं, थर्ड पर्सन की बात कर रहे हैं, इसलिए अन्य पुरुष में चला जाएगा।
वह आप आ जाएगा तो आप स्वतः निज अपने आप आ जाएगा तो वो निजवाचक में चला जाएगा। किसमें? निजवाचक। वह आप ही आ जाएगा, ये भी निजवाचक। मैं अपने आप चला जाऊंगा, ये भी निजवाचक का उदाहरण है। किसका उदाहरण है? निजवाचक का। आप भला तो जग भला, एक लोकोक्ति का नाम सुना होगा, आप भला तो जग भला। अब बताओ विद्यार्थी, आप किसमें जाएगा? मतलब पुरुषवाचक में, मध्यम पुरुष में जाएगा या अन्य पुरुष में जाएगा या फिर निजवाचक में जाएगा? आप भला तो जग भला। अगर इसका अर्थ देखें तो खुद भले हैं तो पूरा संसार भला है। अगर हम खुद भले हैं तो पूरा संसार भला है। अर्थात आप यहाँ पे स्वयं के लिए आया है, निज के लिए आया है विद्यार्थियों, तो ये चला जाएगा निजवाचक में। इसमें चला जाएगा? निजवाचक का उदाहरण होगा ये। का निजवाचक का उदाहरण होगा। आगे देखते हैं। देखिए इसके अलावा अगर हम देखें यह वह ये वे, इनका जो प्रयोग किया जाता है विद्यार्थियों, अब चार जगह इनका प्रयोग होता है। चार व्याकरणिक कोटियों में, व्याकरणिक श्रेणियों में इनका प्रयोग किया जाता है। जैसे यह वह का प्रयोग देखो, एक तो अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम में होता है, एक कहां पर होता है? निश्चयवाचक सर्वनाम में होता है, एक कहां पर होता है विद्यार्थियों? तो संबंधवाचक या संबंधवाचक में हम कह सकते हैं वहां पर इसका प्रयोग होता है, और एक विशेषण में होता है। विशेषण में भी कहां पर? सार्वनामिक विशेषण या संकेतवाचक विशेषण में इसका प्रयोग किया जाता है। देखिए इन शब्दों का प्रयोग किसी व्यक्ति विशेष के स्थान, पहला देखते हैं अन्य पुरुषवाचक में कहाँ होता है, तो इन शब्दों का प्रयोग किसी व्यक्ति विशेष के स्थान पर होने पर <clears throat> किसमें लेके जाते हैं? पुरुषवाचक में लेके जाते हैं, अन्य पुरुषवाचक में। जैसे वह पढ़ रहा है, वह एक अध्यापिका है, राम मेरा भाई है, वह एक अध्यापक है, वे जा रहे हैं, तो यह वह वे सब किसमें जाएंगे? अन्य पुरुषवाचक में चले जाएंगे। आगे देखते हैं निश्चयवाचक सर्वनाम में भी जाते हैं कई बार। अभी आगे हमने चर्चा की थी, अध्यापक ने पुस्तकों की ओर देखकर कहा यह लाना वह नहीं, तो यह वह यहाँ पर निश्चयवाचक सर्वनाम में जा रहा है। इसी प्रकार ये पुस्तक वही है जो हमारे पाठ्यक्रम में है, तो वही किसमें चला जाएगा? ये भी निश्चयवाचक सर्वनाम में चला जाएगा। हालांकि मैं इन सब के बारे में चर्चा कर चुका हूं। सह संबंध में भी प्रयुक्त होता है, जो परिश्रम करता है वह निश्चित सफल, निश्चित सफल होता है, तो यहाँ पर वह किसमें चला गया? सह संबंधवाचक में। और सह संबंधवाचक विकल्प में ना हो तो इसकी जगह पर हम संबंधवाचक भी मान सकते हैं। क्या मान सकते हैं? संबंधवाचक को भी मान सकते हैं। जो पढ़ते हैं वे सफल होते हैं, तो जो तो संबंधवाचक है और वे क्या है? सह संबंधवाचक। क्या है? वे सह संबंधवाचक है, तो इसमें भी इसका प्रयोग किया जाता है। एक करते हैं विद्यार्थियों, सार्वनामिक के संकेतवाचक विशेषण में इसका प्रयोग करते हैं। अब सार्वनामिक विशेषण क्या होता है या संकेतवाचक विशेषण क्या होता है, ये तो विशेषण टॉपिक में हम डिटेल से चर्चा करेंगे, यहाँ केवल सामान्य जानकारी आपको दे देते हैं। तो देखिए, यदि इन शब्दों का प्रयोग किसी पदार्थ और संकेत करने के लिए हो रहा है तथा ये सांकेतिक पदार्थ की ओर संकेत करने के लिए हो रहा हो तथा वह सांकेतिक पदार्थ इनके तुरंत बाद आ रहा हो तो इन्हें सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। ऐसा कुछ नहीं विद्यार्थियों, सर्वनाम और संज्ञा सब दोनों साथ साथ प्रयुक्त हो जाते हैं तो उसको सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। ऐसे याद कर लें।
जैसे वह बहुत शैतान है, केवल इतना आता वह बहुत शैतान है, जब तो ये सर्वनाम में चला जाता विद्यार्थियों में चला जाता सर्वनाम में। लेकिन वह और लड़का, लड़का शब्द एक संज्ञा है, लड़का शब्द क्या है? संज्ञा। तो सर्वनाम और संज्ञा शब्द जब दोनों एक साथ आ जाते हैं तो फिर ये विशेषण का काम करने लग जाता है। क्या? विशेषण का काम करने लग जाता है। इसलिए वह जो जाएगा वो चला जाएगा सार्वनामिक विशेषण या संकेतवाचक विशेषण में चला जाएगा। वे लोग परिश्रमी थे तो वे किसमें चला गया? सार्वनामिक विशेषण में चला गया। ये कुर्सियां हुई है, ये पुस्तक वही है जो हमारे पाठ्यक्रम में है, वह लड़का बहुत ईमानदार है, तो यह वह, ये जितने भी सारे शब्द है सार्वनामिक विशेषण के अंतर्गत चले जाएंगे। नोट, सर्वनाम में संबोधन कारक नहीं होता है क्योंकि किसी को सर्वनाम के द्वारा पुकारा नहीं जाता। विद्यार्थियों, सर्वनाम का प्रयोग एक वचन में भी हो सकता है और बहुवचन में भी हो सकता है, दोनों में हो सकता है। मैंने बताया वचन के अनुसार इसमें चेंज हो जाता है। जैसे मैं एक वचन में होता है, मैं का बहुवचन क्या होता है? हम। आई सिंगुलर है और वी क्या है? प्लूरल है विद्यार्थियों। तो ऐसे प्रयुक्त हो जाते हैं इसके। आगे विद्यार्थियों, हम इसके कुछ कार्य के रूपों के बारे में चर्चा करने वाले हैं। आपसे पहले ही कहा था जो सर्वनाम है इनको जितने भी कार्य के रूप हम पहचान बता रहे थे, जैसे उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम की आपको पहचान बताई थी, मैं, हम तथा इनके जितने भी कार्य के रूप बनते हैं वो, अब कार्य के रूप कैसे बनते हैं उसके ऊपर हम चर्चा कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहले जैसे हमारे पास मूल सर्वनाम कौन सा? मैं। मैं का अगर एक वचन में हम देखें तो मैं ही बनता है। क्या बनता है? मैं। और मैं का बहुवचन में देखें तो हम बनता है। क्या बनता है? हम। इसी प्रकार जो कारक होते हैं, कारक वैसे तो हिंदी में आठ कारक होते हैं, संस्कृत में छह कारक होते हैं और संबोधन कारक के अनुसार इनके रूप नहीं चलेंगे। तो कारक देखिए, कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध और अधिकरण कारक आपके सामने दिखाई दे रहे हैं। कर्ता का जो विभक्ति चिन्ह होता है ने होता है और कभी-कभी कोई विभक्ति चिन्ह नहीं आता है। मतलब इसका जो विभक्ति चिन्ह कर्ता का वो क्या है विद्यार्थी? एक मिनट। कर्ता का विभक्ति चिन्ह होता है ने। क्या होता है? ने। और कभी-कभी कोई विभक्ति चिन्ह नहीं आता है, कभी-कभी कोई विभक्ति चिन्ह नहीं आता है। इसी प्रकार जो कर्म है, कर्म का विभक्ति चिन्ह होता है को और कभी-कभी कोई विभक्ति चिन्ह नहीं आता है। करण का विभक्ति चिन्ह होता है से, या कई बार आ जाता है द्वारा, या फिर आ जाता है के द्वारा। हालांकि और भी इनकी पहचान होती, वो कारक टॉपिक जब कैस टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे उस समय हम देखेंगे। इसी प्रकार संप्रदान में क्या आता है विद्यार्थियों? के लिए आता है, हालांकि दान देने के भाव में को भी आ जाता है। क्या आ जाता है? को भी आ जाता है। अपादान में से आता है और पृथक होने के भाव में आता है। ऐसे पृथक होने के भाव में आता है। संबंध में क्या आता है? का, के, इसके अलावा ना, ने, नी, और इसके अलावा रा, रे, री, ये सब आ जाते हैं। अधिकरण में आता है मैं और पर और को भी आ जाता है कहीं, को आता है समय सूचक शब्दों के साथ। जब कारक टॉपिक पढ़ेंगे तो उस समय बहुत डिटेल से चर्चा करेंगे इसके। तो अभी तो हम जानते हैं मैं सर्वनाम का एक वचन में क्या होता है मैं, और बहुवचन में क्या हो जाता है हम हो जाता है। क्या हो जाता है हम। तो देखिए मैं सर्वनाम का कर्ता के अनुसार क्या रूप बनेगा, एक तो बनेगा मैंने, क्योंकि ने कारक चिन्ह जोड़ देंगे, और एक बन जाएगा मैं। कैसा बन जाएगा, मैं बन जाएगा। अगर बहुवचन में देखें तो हम और हमने बन जाएगा, ने कारक चिन्ह जोड़ के हमने बना देंगे, और जब कोई कारक चिन्ह नहीं जोड़ेंगे तो हम बन जाएगा। इसी प्रकार कर्म के अनुसार मुझको मुझे, करण के अनुसार मुझसे मेरे द्वारा, मुझको मेरे लिए मुझे, अपादान में देखें तो मुझसे, संबंध में मेरा मेरी मेरे बन जाएगा, और अधिकरण में मुझ में मुझ पर ऐसा बन जाएगा। और अगर इसी का ही बहुवचन में देखें हम विद्यार्थियों तो क्या बनेगा, हम हमने तो हो गया कर्ता के अनुसार, कर्म के अनुसार हमको हमें, और करण के अनुसार हमसे और हमारे द्वारा। इसी प्रकार इसमें संप्रदान में हमको हमारे लिए और हमें बन जाएगा। इसी प्रकार देखिए अपादान में क्या बनेगा, हमसे, और इसी प्रकार संबंध में क्या बनेगा, हमारा हमारी और हमारे। क्या बनेगा, हमारा हमारी हमारे। और इसी प्रकार अधिकरण में बन जाएगा हम में और हम पर। क्या बन जाएगा, हम में और हम पर। ये तो मैं के अनुसार है। और भी हमारे पास जो मूल रूप से सर्वनाम है, क्योंकि सर्वनामों के हमारे पास कमी है, और जब विद्यार्थियों हमारे पास, हम भारतीय हैं, हमारे पास किसी चीज जब कमी हो जाती है तो हम जुगाड़ी हैं, और हम जुगाड़ कर लेते हैं, अर्थात हम खुद बना लेते हैं, उससे पहले नहीं बनते। जब तक हमें कोई चीज़ मिलती रहती है आसानी से तो हम प्रयास नहीं करते हैं। हम प्रयास कब चालू करते हैं, जब हमारे पास जो संसाधन है उनकी कमी हो जाती है तब। तो हमने क्या करा, हमारे पास सर्वनाम कम थे तो सर्वनाम ही बना लिए लो, मैं के अनुसार इतने सारे सर्वनाम बना लिए, कार के रूप जोड़कर वचन के अनुसार चेंज करके, क्योंकि सर्वनाम में के जो विकारक शब्द होते हैं, सर्वनाम के जो विकारक शब्द है विद्यार्थियों, सर्वनाम के विकारक शब्द कौन कौन से हैं, एक तो है वचन और एक है कारक। कौन सा, कारक। तो इन दो के अनुसार हम क्या कर लेते हैं, इनमें चेंज कर लेते हैं। आगे देखते हैं, इसी प्रकार तू, तू का एक वचन में तू होता है और तू का बहुवचन में क्या हो जाता है, तुम हो जाता है। क्या हो जाता है, तुम हो जाता है। देखिए अगर वही कर्ता के अनुसार तू, तूने, और कर्म के अनुसार तुझको, तुझे, तुझसे, तेरे द्वारा, तुझे, तुझको, तेरे लिए, अपादान में तुझसे, और संबंध के अनुसार तेरा, तेरे, तेरी, और अधिकरण में तुझ में और तुझ पर। और इसका बहुवचन होता है विद्यार्थियों तुम, और कर्ता के अनुसार देखेंगे तुम, तुमने बन जाएगा, तुमको, तुम्हें, तुमसे, तुम्हारे द्वारा, तुम्हें, तुम्हारे लिए, तुमसे, तुम्हारा, तुम्हारे, तुम्हारी, और तुम में, तुम पर। इस प्रकार इनका कार्य के रूप चलेगा। इसकी अच्छी तरह विद्यार्थियों आप एक पीडीएफ ले लेना मेरे से और इसको नोट कर लेना, बढ़िया तरीके से नोट्स बना लेना, आराम से दो चार बार पढ़ोगे तो टेबल आसानी से आपको याद हो जाएगी।
इसी प्रकार वह का कार्य के रूप चलता है, वह का एक वचन में चलेगा विद्यार्थी, वह, उसने, उसे, उसको, उससे, उसके द्वारा, और इसी प्रकार उसको, उसे, उसके लिए, उससे अपादान के अनुसार चलेगा। संबंध में क्या चलेगा? उसका, उसकी, उसके, और अधिकरण में क्या चलेगा? उसमें, उस पर। और वह का अगर हम बहुवचन में देखें तो बहुवचन में इसके रूप कैसे चलेंगे? तो वे, वह का बहुवचन क्या हो जाता है? वे हो जाता है विद्यार्थियों। तो वे या और कैसे चलेगा? ने कारक चिन्ह जोड़ेंगे जब उन्होंने, कहते बन जाएगा उन्होंने। और करण, इसके कर्म के अनुसार क्या रूप बनेगा इसका? तो उन्हें, उनको करण के अनुसार देखें तो उनसे, उनके द्वारा। अगर इसी को हम संप्रदान के अनुसार देखें तो उनसे, उनके लिए। अगर इसी को हम अपादान से देखेंगे तो उनसे क्या बन जाएगा? उनसे बन जाएगा। और संबंध में देखें तो उनका, उनकी, उनके। और अगर इसको अधिकरण के अनुसार देखेंगे तो उनमें और उन पर क्या बन जाएगा? उनमें और उन पर बन जाएगा विद्यार्थियों। आगे देखते हैं और सभी के दिए हुए लगभग। आप, आपका विद्यार्थी एक वचन में भी आप रहता है और बहुवचन में भी आप ही रहता है। एक वचन को हम सीख लेते हैं, बहुवचन में आप कॉपी कर देना ऐसे। देखिए, कर्ता के अनुसार आप और आपने, कर्म के अनुसार आपको, करण के अनुसार आपसे, संप्रदान में क्या बनेगा? आपके लिए, और अपादान में आपसे, संबंध में आपका, आपकी, आपके, और अधिकरण में आप में और आप पर क्या बन जाएगा? आप में और आप पर। और इसी प्रकार बहुवचन में हो जाएगा, सेम कॉपी है। इसी प्रकार देखिए, यह, यह का एक वचन में यह होता है और बहुवचन में ये हो जाता है। क्या हो जाता है? ये हो जाता है। और देखिए इसके रूप कैसे चलते हैं। कर्ता के अनुसार अगर इसका रूप देखें तो यह है और इसने, एक वचन में देखते हैं। और कर्म के अनुसार देखें तो इसे, इसको, करण के अनुसार इससे, इसके द्वारा, संप्रदान के अनुसार देखें तो इसे, इसके लिए, इसको, और अपादान में देखें तो इससे, और अगर संबंध में देखें तो इसका, इसकी, इसके, और अगर अधिकरण में देखें तो इसमें और इस पर। इसी प्रकार बहुवचन में क्या बन जाएगा? यह और इन्होंने बन जाएगा। कर्म के अनुसार देखें तो इनको, इन्हें बन जाएगा। करण के अनुसार देखें तो इनसे, इनके द्वारा। अगर संप्रदान कारक के अनुसार देखें बहुवचन में इसका रूप कैसे चलेगा? इन्हें, इनके लिए, इनको, और अपादान में देखें तो इनसे, और संबंध में देखें विद्यार्थियों तो इनका, इनकी, इनके, और अधिकरण में देखें तो इनमें, इन पर क्या बन जाएगा? इनमें, इन पर बन जाएगा। आगे और देखते हैं, कोई, कोई का कैसे कार्य के रूप चलता है वो देख लेते हैं। एक वचन में विद्यार्थियों कर्ता के अनुसार चलेगा कोई, किसी ने।
और कर्म के अनुसार किसी को, करण के अनुसार किसी से, और संप्रदान के अनुसार क्या चलेगा? किसी को या किसी के लिए। कौन सा चल सकता है? किसी के लिए, या फिर अपादान में किसी से, संबंध में किसी का, किसी, किसी के, और अगर अधिकरण में देखें तो किसी में और किसी पर बन जाएगा। बहुवचन में देखें इसका विद्यार्थियों कोई का तो कोई या किन्हीं ने, क्या बन जाएगा? किन्हीं ने। अगर क्रम के अनुसार देखें तो इसका बनेगा किन्हीं को, और करण के अनुसार देखें तो किन्हीं से, और संप्रदान के अनुसार देखें तो किन्हीं को या किन्हीं के लिए ये बन जाएगा। अपादान में देखें तो वही किन्हीं से पृथक होने के भाव में, और अगर संबंध में देखें तो किन्हीं का, किन्हीं की और किन्हीं के, और अधिकरण में देखें तो किन्हीं में और किन्हीं पर बन जाएगा विद्यार्थियों। आगे देखते हैं, जो जो सर्वनाम है उसके अनुसार कैसे रूप बने। कर्ता के अनुसार देखें तो एक वचन में जो और जिसने, कर्म के अनुसार देखें तो जिसे जिसको, करण में देखें तो जिससे, संप्रदान में देखें तो जिसको जिसके लिए, और अपादान में देखें तो जिससे, संबंध में जिसका जिसकी जिसके, और अधिकरण में जिसमें और जिस पर बन जाएगा विद्यार्थियों। आगे देखो, बहुवचन में देखें तो इसके रूप कैसे बनेंगे? जो जिन्होंने, कर्ता के अनुसार, कर्म के अनुसार क्या बनेगा? जिन्हें जिनको बन जाएगा, और करण में कैसा बनेगा? जिनसे, कैसा बनेगा? जिनसे बन जाएगा। और अगर देखें हम संप्रदान में तो जिनको बन जाएगा या जिनके लिए बन जाएगा। अगर अपादान में देखें तो जिनसे बन जाएगा, क्या बन जाएगा? जिनसे। विद्यार्थी, हो सकता है आपको एक क्लास थोड़ी बोरियत भी फील हो सकती है, लेकिन आप अगर इसको नोट करते रहोगे, साथ में समझने की कोशिश करोगे तो ये क्लास इतनी कठिन नहीं है। सर्वनाम और कारक दोनों लगभग आपका क्लियर हो रहा है यहाँ से। अगर संबंध में देखें तो जिनका बन जाएगा, जिनकी, जिनके, और अधिकरण के अनुसार देखें हम इसके रूप बहुवचन में तो विद्यार्थियों क्या हो जाएगा? जिनमें और जिन पर। क्या हो जाएगा? जिनमें, जिन पर। आगे देखते हैं। इसी प्रकार कौन, कौन का जो कार्य के रूप है वो एक वचन में कर्ता के अनुसार कैसे चलेगा, क्रम के अनुसार कैसे चलेगा, इसको देखेंगे और बहुवचन में भी देखेंगे। तो कौन का देखते हैं विद्यार्थियों, यहाँ पर कर्ता के अनुसार कौन, किसने, कर्म के अनुसार किसे, किसको, करण के अनुसार किससे, क्या बनेगा? किससे बन जाएगा, और संप्रदान में किसे, किसको, किसके लिए, और अपादान में किससे, संबंध में किसका, किसकी, किसके, और अधिकरण में किसमें और किस पर बन जाएगा। अगर बहुवचन में इसका रूप हम देखें तो बहुवचन में बनेगा विद्यार्थियों कौन, किन्होंने, कर्ता के अनुसार, कर्म के अनुसार किन्हें, किनको, अगर करण के अनुसार देखें तो किन से, और संप्रदान के अनुसार देखें तो किन्हें, किनको, किनके लिए, और अगर हम इसको अपादान में देखें तो किन से, संबंध में देखें तो किनका, किनकी और किनके, और अधिकरण के अनुसार देखें तो किन में और किन पर, क्या बन जाएगा? किन में और किन पर। आगे देखते हैं विद्यार्थियों, कुछ उदाहरण दे रखे हैं। राम मेरा, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आगे देखते हैं।
ये भी नहीं है। देखिए, संज्ञा और सर्वनाम में क्या अंतर है विद्यार्थी? संज्ञा और सर्वनाम में क्या अंतर है? संज्ञा शब्द से केवल उसी व्यक्ति या वस्तु का बोध होता है जिसका वह नाम होता है। मतलब संज्ञा और सर्वनाम में क्या अंतर है? जैसे आपने बोला लड़का, तो लड़का का मतलब केवल आप लड़के को ही नाम बोध होता है कि लड़का की पहचान होती है। लेकिन आपने बोला वह, तो वह जब आपने सर्वनाम उच्चारित किया है तो उससे आप लड़का भी समझ सकते हैं, लड़की भी समझ सकते हैं, या फिर किसी वस्तु स्थान के बारे में भी समझ सकते हैं। तो देखो क्या लिखा हुआ है, संज्ञा और सर्वनाम में अंतर। संज्ञा सबसे केवल उसी व्यक्ति या वस्तु का बोध होता है जिसका वह नाम होता है, जबकि सर्वनाम का प्रयोग उस व्यक्ति या वस्तु के लिए होता है जिसकी चर्चा वाक्य में पहले की गई हो। देखिए, लड़का कहने से केवल लड़के का बोध होता है, किंतु वह कहने से किसी भी व्यक्ति या वस्तु का बोध हो सकता है। इसी प्रकार ये विद्यार्थियों इस टॉपिक से अलग है, लेकिन कुछ टॉपिक है जिनको कनेक्ट करता है। देखिए, एक तरफ दिए हुए हैं विकारी शब्द, और विकारी शब्द चार होते हैं आपके सामने, आपको पता है, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया। और एक तरफ दिए हुए हैं विकारक शब्द। क्या दिए हैं? विकारक शब्द दिए हैं। ये सारे विकारक शब्द है विद्यार्थी। ये क्या है? विकारक शब्द है। ये विकारक शब्द है। लिंग, वचन, कारक, काल, वाच्य और पुरुष। तो देखिए, संज्ञा में जो परिवर्तन होता है वो किस किस की वजह से चेंज होता है? लिंग की वजह से, वचन की वजह से और कारक की वजह से। बाकी काल, वाच्य और पुरुष की वजह से कोई चेंज नहीं होता है। मतलब इनको ऐसे समझ सकते हैं, इन तीन कोई चेंज नहीं होता है। अगर हम सर्वनाम में देखें तो लिंग की वजह से कोई चेंज नहीं होता है, लेकिन वचन और कारक की वजह से चेंज होता है। तो वचन और कारक में आपको यस यस करना, बाकी सब में नो। इसी प्रकार जो विशेषण होता है उसमें लिंग और वचन की वजह से चेंज होता है, बाकी किसी वजह से चेंज नहीं होता है, चाहे कारक हो चाहे काल, वाच्य, पुरुष, इनकी वजह से चेंज नहीं होता है। क्रिया, क्रिया में देखें तो विद्यार्थियों कारक में नहीं है, बाकी सब में यस यस है। यानी कि क्रिया में जो चेंज होता है वो लिंग की वजह से चेंज होता है, वचन की वजह से चेंज होता है, और काल की वजह से चेंज होता है, वाच्य की वजह से चेंज होता है, और पुरुष की वजह से चेंज होता है। तो विद्यार्थियों जब भी आप ये टॉपिक पढ़ेंगे विद्यार्थियों, बता देता हूं वापस आप समझा देता हूं। जैसे आप संज्ञा टॉपिक पढ़ते हैं, कौन सा संज्ञा टॉपिक पढ़ते हैं, तो संज्ञा के विकारक शब्द कौन कौन से होते हैं? लिंग, वचन और कारक होते हैं। क्या होते हैं? लिंग, वचन और कारक होते हैं। सर्वनाम जब टॉपिक पढ़ते हैं तो सर्वनाम के जो विकारक शब्द है वो कौन कौन से हैं? वचन और कारक। कौन से हैं? वचन और कारक। और विशेषण के जो विकारक शब्द है विद्यार्थियों वो कौन कौन से हैं? तो वो है एक तो लिंग और एक वचन। और क्रिया के जो विकारक शब्द है वो लिंग है, वचन है, काल है, वाच्य है, पुरुष, यानी कारक नहीं है। तो इस प्रकार विद्यार्थियों ये आपका हो जाता है कंप्लीट। तो इस प्रकार ये आपका सर्वनाम टॉपिक कंप्लीट हो गया। उम्मीद कर रहा हूं विद्यार्थियों सर्वनाम टॉपिक आपके समझ में आ गया होगा। Thank you मित्रों, आपने हमारा वीडियो देखा उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।